Welcome back to another market analysis video. Weekly view ले लेते हैं आने वाले कमिंग वीक में मार्केट कैसी मोमेंटम कर सकता है। इसी के साथ Nifty, BankNifty, Nifty Fin और Sensex कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं कल मंडे के लिए। यहाँ पर मेरे पास Nifty की वीकली कैंडल ओपन है। जैसा आप देख रहे हैं लास्ट वीक एक बड़ा रेड कैंडल दिखाई दिया, प्राइस एक्शन हमें क्लियरली यहाँ पर सेल ट्रेंड का दिखाई दे रहा है, बट नो डाउट जहां पर सपोर्ट बना है ये हमारे पास लास्ट स्विंग थे अठारह का लेवल, जो लास्ट वीक मार्केट ने सपोर्ट बना के फ्राइडे को सौ डेढ़ सौ पॉइंट का बाउंस बैक दिया। ये सपोर्ट आपके पास ऑल टाइम हाई था दो हज़ार बाईस नवंबर के आसपास। अगर मार्केट को यहां पर रिटेस्ट करके वापस से ऊपर जाना है तो मेरे हिसाब से यहां पर दो चार दिन टाइम स्पेंड करना पड़ेगा अठारह आठ सौ से उन्नीस हजार के आसपास, तो साइडवेज मोमेंटम दिखा सकता है। यहां से अगर बाउंस बैक करेगा भी और डायरेक्ट बाउंस बैक कर जाता है कल ही मंडे को, जैसे फ्राइडे को दो सौ पॉइंट ऊपर जाके बंद हुआ उन्नीस हजार के आसपास, अगर कल मंडे को और ऊपर निकल जाता है तो ये फिर रिजेक्शन लेवल होने वाले हैं, मार्केट प्राइस एक्शन बना के फिर से नीचे आ जाएगा। अगर यहां से गिरना है तो स्पीड में गिर सकता है, बट इस लेवल को रिटेस्ट करके ऊपर जाना है तो थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना बनता है दो तीन दिन का, उसके बाद में यहां पर बुलिश मोमेंटम हमें दिखा सकता है। बट अगर इसी जगह पे प्राइस यहां पर कल ही वापस से लो ब्रेक कर देता है, अठारह आठ सौ हमारे पास लास्ट स्विंग है जिसके नीचे मार्केट निकलता है, तो एक कंप्लीट डाउन ट्रेंड में हम यहां पर फिर से शिफ्ट हो जाएंगे। अभी हम बात कर लेते हैं Nifty में डेली कैंडल की। जैसा आप देख रहे हो फ्राइडे का रिजेक्शन हमको देखने को मिला, तो उसी हिसाब से हम उसको देखेंगे कि मोमेंटम कैसी होने वाली है। पहला जो हमारे पास स्विंग निकल के आ रहा है वो है 19,200 220 का लेवल, जहां पे मार्केट ने इन स्विंग्स को ब्रेक करके नीचे की एक मोमेंटम दिखाई थी। ठीक है, इसके बीच के बीच में बात करेंगे, बट फिलहाल नीचे का सपोर्ट अगर हम यहां पर देखें तो सपोर्ट हमारे पास बनेगा मेन सपोर्ट अठारह हजार आठ सौ तीस आठ सौ चालीस का लेवल, जो हमारे पास थर्सडे को लो लगा। अभी मार्केट ने हाई क्या लगाया, हाई देखो एक ग्रीन कैंडल यहां पर डेली बेसिस पर फ्राइडे की बनी है, इसके बेसिस पर बुलिश नहीं हो सकते। नीचे आए, डबल बॉटम बनाए या ट्रैप करके बाद में डब्ल्यू पैटर्न बना के ऊपर निकलेगा तो तब बुलिश होंगे। फिलहाल हमारा ये प्लान होना चाहिए कि अगर एक बार ऊपर गया है तो इसको यहीं पर वापस से नेगेटिव कैंडल देख के सेलिंग ही प्लान करेंगे। एक बड़े सेल ट्रेंड के अंदर हमारे पास यहां पर ये जो ग्रीन कैंडल बनी है ये एक अगेन सेलिंग की अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि ये हमारे पास एक प्रॉफिट बुकिंग वाला लेवल है। ठीक है, इसके बीच के लेवल्स की अगर हम बात करें तो यहां पर हमें पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में वो समझ में आएगा कहां पर हमें ट्रेड करना है कहां नहीं करना है। तो आपके लिए जो बीच का रेजिस्टेंस होने वाला है अभी जहां पर मार्केट क्लोज हुआ है वो है 19,080 का लेवल। अगर फ्लैट ओपनिंग देके 19,080 के ऊपर निकलता है तो भी आपको बाय नहीं करना है, आपको ऊपर आने देना है। 19,200 230 के आसपास आएगा, वहां पर हम इन लेवल्स के आसपास फिर से शूटिंग स्टार वगैरह देख के सेलिंग ही प्लान करेंगे। अभी के लेवल पे हम बाइंग बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं। बट अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग दे दिया तो गैप अप ओपनिंग में उन्नीस दो सौ से लेकर उन्नीस दो सौ तीस ये लेवल है, इसमें आपको काफी अच्छे सेल ट्रेड मिल सकते हैं, जो कि अभी नो डाउट काफी ऊपर है। बट अगर गैप अप ओपनिंग आ गई तो ये लेवल काफी अच्छे रहेंगे सेल ट्रेड कैप्चर करने के लिए मंडे को। अगर मार्केट में यहाँ पर फ्लैट ओपनिंग आ रही है और नीचे ब्रेक हो रहा है तो 19,000 राउंड नंबर के नीचे आप सेल कर सकते हो। फ्रेश सेलिंग आपको 19,000 के नीचे फिर से दिखाई देगी। पहला टारगेट आपका होना चाहिए अठारह नौ सौ का, दूसरा टारगेट आपका होना चाहिए अठारह हजार आठ सौ चालीस का। आठ सौ चालीस या आठ सौ का लेवल नीचे ब्रेक होता है तो और सेलिंग कंटिन्यू हो सकती है। ठीक है, flat opening gap up opening उन्नीस हजार के नीचे फिर से सेल है। अगर काफी ऊपर मिल रहा है उन्नीस हजार दो सौ, दो सौ बीस, दो सौ दस या एक सौ अस्सी के आसपास, वहां पर भी हमारा सेलिंग ही प्लान है। बीच में 19,100, 150 के आसपास नो ट्रेड जोन है जिसको आपको अवॉइड करना है। एक बहुत बड़ा गैप डाउन है तो गैप डाउन में वेट एंड वॉच रखो, रेंज बनने दो, वो रेंज ऊपर ब्रेक हो रही है या साढ़े आठ सौ के लो को नीचे ब्रेक कर रहा है, उस अकॉर्डिंग हम यहाँ पर Nifty में प्लान करेंगे। अभी हम यहाँ पर BankNifty को देख लेते हैं। सेम हमारे पास यहाँ पर वीकली कैंडल आप देखेंगे, एक बड़ी वीकली कैंडल बनी, सपोर्ट यहाँ पर BankNifty ने लिया करीब 42,200, 100 के आसपास, और यहाँ पर फ्राइडे को जो रिजेक्शन मिला वो काफी बड़ा रिजेक्शन देखने को दिखाई दे रहा है। ठीक है, ये रिजेक्शन करीब BankNifty में हो गया करीब 400, 500 पॉइंट, 600 पॉइंट का रिजेक्शन हो गया, तो ये रिजेक्शन काफी अच्छा है। बट इसी के हिसाब से अगर रिजेक्शन बढ़िया होते हैं नीचे से तो कहने का मतलब है कि वहां पर ये गिरता हुआ मार्केट था, इसके अंदर 700 पॉइंट की प्रॉफिट बुकिंग आई है, तो ये वापस से जब सेल ट्रेड देगा वो भी बहुत प्यारा सेल ट्रेड देगा। तो आपको BankNifty को सेल कहां पर करना है उसके लिए लेवल्स भी ड्रॉ कर लेते हैं। पहला हमारे पास यहां पर जो रेजिस्टेंस होने वाला है वो काफी ऊपर है 43,400, जिन लेवल्स को ब्रेक करके नीचे गिरा है। अभी हमारे पास यहां पर एक लेवल होने वाला है जहां बंद हुआ है BankNifty 42,830 के आसपास, जो इसने हाई लगाया, ये भी हमारे पास एक रिजेक्शन है। इसके ऊपर का रिजेक्शन आपका बनेगा 43,033 की प्राइस का। ठीक है, 15 मिनट टाइम फ्रेम में कैसे ट्रेड करना है BankNifty में दो रेजिस्टेंस मैंने आपको बता दिया, अगर इन पे आपको बेचने को मिलता है वापस से बेचेंगे। फ्लैट ओपनिंग मिल रही है, यहां पर कुछ नहीं करना है। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग दे रहा है 43,000 के आसपास आपको सेलिंग प्लान करनी है, या फिर आपको रेजिस्टेंस 42,820 30 के आसपास मिल रहा है, यहां पर भी आपको सेलिंग प्लान करना है। अगर मार्केट फ्लैट ओपनिंग देखिए ऊपर रेजिस्टेंस पे ना मिला और नीचे निकला तो 42,600 के नीचे फ्रेश सेलिंग कंटिन्यू हो जाएगी। 42,600 जो फ्राइडे को यहाँ स्विंग बने थे, इन स्विंग्स के नीचे हमें यहाँ पर एक सेल ट्रेड मिल जाएगा। टारगेट हमारे अगेन ओपन हो जाएंगे 42,200 तक के टारगेट यहाँ पर ओपन हो जाएंगे। और सेलिंग फ्रेश करनी है तो 42,150 के नीचे मार्केट को निकलने दो या 100 के नीचे निकलने दो, उसके बाद में एक बड़ा सेल ट्रेंड फिर से कंटिन्यू हो सकता है। बट ये बात ध्यान रखो, अगर गैप डाउन आ गया तो गैप डाउन में ये सारे लेवल जिनकी मैं बात कर रहा हूं जिनके नीचे सेल करना है, तो ये गैप डाउन में क्योंकि ऑलरेडी एक बॉटम बना चुका है, एक टॉप लगाया है, फिर वापस से अगर गैप डाउन आ गया तो यहाँ बॉटम बना के ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है। तो अगर गैप डाउन आ गया तो गैप डाउन में ध्यान रखना, या तो आप सेल करो 42,600 के नीचे या फिर आप सेल करो सीधा 42,100 के नीचे फ्रेश सेलिंग प्लान करो। उसके बीच में अगर गैप डाउन आ रहा है तो कहीं ना कहीं ट्रैप हो जाओगे। 600 के ऊपर ऊपर तक ओपनिंग मिलनी चाहिए, 42,600 के नीचे काफी अच्छा सेल ट्रेड मिल जाएगा, या तो फिर बेचने के लिए ऊपर मिल जाए तैंतालीस हजार पे बेचने को मिल जाए, 43,050 के लेवल पे बेचने को मिलता है तो यहां भी सेल करेंगे। बहुत ऊपर मिल जाता है 43,400, जस्ट इन केस एक बहुत बड़ा गैप अप या एक बुलिश रैली है 42, 43,400 के आसपास भी हम यहां पर सेलिंग ही प्लान करेंगे। बाइंग अभी फिलहाल इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि एक वी शेप रिकवरी ये दिखाई दे रही है जिसके बेसिस पर हम मार्केट में यहां पर बाय नहीं करते हैं। अभी हम बात कर लेते हैं Fin-Nifty की। 19,130 के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली है। लास्ट के स्विंग मार करके रख लो, पहला स्विंग है 19,200 जो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बनेगा, उसके ऊपर का रेजिस्टेंस है 19,290 और उसके ऊपर रेजिस्टेंस है 19,350। इन रेजिस्टेंस के आसपास आपको देखने को मिलता है 19,200 या फिर 300 या फिर फिफ्टी के आसपास। ये सारे रेजिस्टेंस पे कहीं भी आपको नेगेटिव कैंडल्स या गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है वहां पर आप सेल करेंगे। अगर फ्लैट ओपनिंग मिल रही है तो फ्लैट ओपनिंग में कोई बाय या सेल नहीं है, या फिर अगर मार्केट नीचे स्विंग ब्रेक करे 19,080 का लेवल फिर Nifty में नीचे ब्रेक करता है, 19,080 के नीचे सेलिंग कंटिन्यू हो जाएगी। अगेन पहला टारगेट 19,000 का, दूसरा टारगेट 18,900 तक की सेलिंग आपको यहाँ पर मार्केट दिखा सकता है। गैप डाउन में थोड़ा सा अलर्ट रहना है, देखना है पहले कोई रेंज वगैरह बनने दो, प्राइस एक्शन बनने दो, या फिर अट्ठारह नौ सौ के नीचे ही फ्रेश सेलिंग करो, उससे पहले सेल मत करना। अभी हम Sensex को देख लेते हैं। एक बड़ा रिजेक्शन Sensex में भी हमको दिखाई दिया है, बट सेम एनालिसिस हमारा इसके अंदर होगा, क्योंकि वीकली कैंडल Sensex की भी आप देखेंगे तो एक बड़ी रेड कैंडल आपको वीकली बेसिस पर दिखाई दे रही थी और जो रिजेक्शन देखने को मिला Sensex में हमें वो कहीं ना कहीं प्रीवियस सपोर्ट जो हमारे पास नवंबर मंथ में हाई थे उन्हीं के आसपास देखने को मिला है। और मेरे हिसाब से लगता नहीं है कि यहाँ से रिटेस्ट करके ऊपर जाना चाहिए, क्योंकि रिटेस्ट भी देखो ऐसा होता है ना कि मार्केट यहाँ पर ब्रेक करके पहले रिटेस्ट किया तो वो उसको हम एक रिटेस्ट कहते हैं। अभी मार्केट ने क्या किया है, यहां पर एक बुलिश मोमेंटम दिखाई आपको, हाइस को ब्रेक किया जो 2022 के हमारे पास ऑल टाइम हाई थे। ऑल टाइम हाई करीब यहां पर Sensex में था हमारे पास 62,900 या 63,000 के आसपास हमारे पास यहां पर ऑल टाइम हाई था। अभी मार्केट ने इसको ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद पहली बार इस लेवल को टच करता तो उसको हम रिटेस्ट करते हैं, बट मार्केट ने क्या किया है, ऊपर गया हाई को ब्रेक करके वापस सेकंड हाई लगाया, वापस से नीचे आके थर्ड हाई लगाया, प्रॉपर प्राइस एक्शन बनाया, उसके बाद में नीचे गिरा। तो हम इसको रिटेस्ट की तरह अभी तो नहीं मान सकते जब तक ये यहां से ऊपर नहीं निकल जाता, कम से कम पैंसठ हजार के ऊपर नहीं निकल जाता तब तक हम Sensex में बेयरिश ही रहेंगे, सेलिंग ही करेंगे। जब तक 65,000 लास्ट की नेकलाइंस के ऊपर जाके ट्रेड नहीं करता सेल ट्रेड ही रहेंगे। Nifty में भी सेम ऐसा ही होगा, जब तक नेकलाइन के ऊपर नहीं निकलता एक डाउन ट्रेंड ही कंटिन्यू होता रहेगा। बट यहां पर अगर ये लेवल्स हमें वापस देखने को मिल जाते हैं तो वो एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए जरूर हो सकती है, या फिर अगर लो ब्रेक हो जाते हैं 62,800 का लो नीचे ब्रेक होता है तो वहां पर भी Sensex में आपको एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। डेली कैंडल में हम सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लेते हैं, जैसा एक लेवल तो मैंने आपको बताया यही है 62,800 का लेवल। दूसरा लेवल आपके पास यहां पर जो निकलेगा अभी जिसके नीचे आपको फ्रेश सेलिंग करनी है 63,550 या 560 के नीचे 580 का लेवल निकल के आ रहा है, तो इसको आपको यहां पर ट्रेड करना है। जैसे यहां पर फ्राइडे का अभी हाई देखो क्या है, फ्राइडे का हाई हमारे पास Sensex के अंदर लगा 63,900 का, तो इसको भी मार्क कर लो। अभी 63,900 रेजिस्टेंस मार्क कर लिया, उसके ऊपर का रेजिस्टेंस 64,220 को भी मार्क कर लेते हैं। तो हमारे पास दो सपोर्ट दो रेजिस्टेंस निकल के आ गए। अब हमें समझ में आ रहा है कि कैसे ट्रेड करना है। फ्लैट ओपनिंग मिल रही है 63,900 जब तक है तब तक कोई रेजिस्टेंस, कोई नेगेटिव कैंडल, कोई छोटा मोटा शूटिंग स्टार मिल जाए यहीं पर सेल करो। वापस 63,500 550 तक गिरता हुआ ये यहाँ पर दिखाई दे सकता है। अगर 500 नीचे ब्रेक हो जाता है, 550 ब्रेक हो जाता है तो बड़े टारगेट फिर से ओपन हो जाएंगे। 62,840 30 का टारगेट ओपन हो जाएगा और पहला टारगेट आपका यहाँ पर राउंड नंबर 63,000 का रहेगा। 63,000 के नीचे सेकंड टारगेट 62,850 तक का यहाँ पर आपका निकलेगा। अगर मार्केट एक गैप अप ओपनिंग दे रहा है तो रेजिस्टेंस है आपके पास 64,230 का, जिसके आसपास कोई शूटिंग स्टार वगैरह देख के आप यहाँ पर भी सेल कर सकते हो। अगर मार्केट गैप डाउन दे रहा है तो 63,550 के नीचे हम यहाँ पर सेलिंग प्रेशर देखेंगे, इसी के नीचे हम बेरिश हो जाएंगे जहां से हमको सेलिंग प्रेशर दिखाई दे रहा है। हाई पे सेल है, गैप डाउन आने के बाद में थोड़ा अलर्ट है, अदरवाइज मार्केट अभी भी फिलहाल डाउन ट्रेंड में ही रहेगा। आई होप आपको लेवल समझ में आए होंगे। If you like this video please click on like button and subscribe the channel. Thank you.